हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं WBJEE 2024 postpone हो सकता है या नहीं हो सकता है, एंड नेक्स्ट टॉपिक जो है वो आपका है IEM सीट के अपडेट के बारे में, ठीक है। बहुत सारे बच्चों का मैसेजेस आ रहा था कि भाई WBJEE 2024 आखिर पोस्टपोन्ड होगा तो कब होगा और क्या हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक है। एंड दूसरा चीज जो IEM के अंदर एडमिशन जो स्टार्ट हो गया है, इस कारण से कई सारे बच्चे को ये घबराहट हो रहा था कि क्या हमें WBJEE के एग्जाम तक हमें वेट करना चाहिए या फिर हमें एडमिशन के लिए आगे प्रोसीड करना चाहिए किसी अलग तरीके से, ठीक है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम दोनों ही टॉपिक को ब्रीफ में डिस्कस करने वाले हैं। आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक देखना, आपको सारे का सारा अपडेट आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। एंड जितने तरीके का आपके अंदर कंफ्यूजन था, जितने भी दिमाग में आपको, आ, क्वेश्चंस आ रहे थे, सारे क्वेश्चंस का जवाब हम इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो जो भी बच्चे अभी तक हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किए हो एंड व्हाट्सएप ग्रुप को नहीं ज्वाइन किए हो, जाकर के फटाफट लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आप जाकर के वहां से ज्वाइन कर लो, क्योंकि सारा का सारा जो, अ, एडमिशन रिलेटेड या फिर एग्जाम रिलेटेड या फिर, अ, आपका मॉक टेस्ट हो गया या फिर क्या चीज़ पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए, इन सारे चीज़ों, अ, इन सारे चीज़ों का हम जो अपडेट है वो सबसे पहले हम आपको, अ, जो है वो टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप की मदद से देते हैं, ठीक है भाई। तो वो जल्दी से जल्दी सारे बच्चे जाकर के ज्वाइन हो जाओ और बहुत जल्द ही मॉक टेस्ट भी लाया जा रहा है, आप सभी के लिए डिजाइन किया जा रहा है। जैसे डिजाइन हो जाता है आप सभी को वो भी रिवील कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से फटाफट सारे के सारे बच्चे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उसके थ्रू व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लो एंड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है आपका क्या भाई, WBJEE postponed हो सकता है या नहीं हो सकता है। इस पर जो सारे बच्चों का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अगर पोस्टपोन्ड हो सकता है तो यस, यस हो सकता है, तो इसका भाई रीजन क्या-क्या है, क्यों ये पोस्टपोन्ड किया जा सकता है, और अगर नहीं हो सकता है तो बताओ इसका रीजन क्या है या फिर कब तक हो सकता है, ठीक है। हम सभी को पता है कि लोकसभा का इलेक्शन जो है वो पूरे इंडिया के अंदर होना है, ठीक है, जिसका 7 चरण के अंदर आपका इलेक्शन हो रहा है, ठीक है, 7 चरण के अंदर 7 फेजेस के अंदर इलेक्शन हो रहा है, ठीक है। अब जो कोलकाता वेस्ट बंगाल के अंदर जो इलेक्शन है, क्योंकि देखो WBJEE जो है इसका सेंटर जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ कहां पर होता है भाई, तो वेस्ट बंगाल के अंदर होता है, ठीक है। कहां पर होता है, वेस्ट बंगाल के अंदर, ठीक है, क्योंकि इसका जो सेंटर है वो सिर्फ और सिर्फ वेस्ट बंगाल के अंदर होता है, मतलब इसको अफेक्ट अगर कोई करेगा तो वो वेस्ट बंगाल का इलेक्शन करेगा, ठीक है। बाकी स्टेट में कहां पर कब हो रहा है इलेक्शन उससे कोई मतलब नहीं है, वेस्ट बंगाल के इलेक्शन से इस पर इफेक्ट पड़ सकता है, ठीक है भाई। अब देखो जो वेस्ट बंगाल का इलेक्शन का जो डेट है वो है आपका 26 अप्रैल, ठीक है। एग्जाम जो है वो आपका कब है भाई, तो 28 अप्रैल को है, ठीक है, ओके, ये एग्जाम डेट है। चलिए, और ये 26 अप्रैल को आपका क्या है भाई, इलेक्शन डेट है, ठीक है।
अब देखो आप लोग को जैसा कि हर बार जब जब इलेक्शन हुआ है, ठीक है, कुछ ना कुछ अलग टाइप का न्यूज़ जो है, मतलब कुछ ना कुछ जो न्यूज़ होता है, मतलब इलेक्शन के अंदर, लोकसभा के इलेक्शन के अंदर वेस्ट बंगाल के अंदर थोड़ा स्थिति सही नहीं होता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर बहुत ही ज्यादा आ, आ, मतलब क्या होता है, आ, दो गुट के अंदर विवाद या फिर लड़ाई झगड़ा होने का माहौल रहता है। तो इस कारण से, ठीक है, काफी जो पुलिस प्रोटेक्शन है, ठीक है, वो दिया जाता है, ठीक है, आर्मी वगैरह दिया जाता है जगह जगह पर, ठीक है, ताकि आम नागरिक को कोई भी नुकसान ना हो, ठीक है। अगर उसी फेज उसी समय में अगर आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाता है, ठीक है, और मान लीजिए किसी भी टाइप का कोई प्रॉब्लम आ जाता है किसको, स्टूडेंट को, ठीक है, तो इस कारण से, ठीक है, गवर्नमेंट जो है इस टाइप का रिस्क नहीं लेना चाहता है, ठीक है भाई। तो हालात को मद्देनजर रखते हुए ज्यादातर चांस ये बनता है कि भाई 28 अप्रैल को जो एग्जाम होने वाला है वो मे बी पोस्टपोन्ड हो सकता है, ठीक है। क्या हो सकता है भाई, वन सेकेंड, हाँ, मे भी क्या हो सकता है भाई, पोस्टपोन्ड हो सकता है, ठीक है। तो रीजन तो ये हो गया पोस्टपोन्ड होने का, ठीक है। अब अगर नहीं हो सकता है तो क्यों नहीं हो सकता है? आप लोगों को पता है कि 28 अप्रैल को WBJEE का एग्जाम है, लेकिन साथ ही साथ 5 मई को, मतलब अगले ही संडे को, ठीक है, वो किसका एग्जाम है भाई, नीट का एग्जाम है, जो कि अपने टाइम पर हो रहा है, क्योंकि ये ऑल ओवर इंडिया के अंदर कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। मतलब अगर वेस्ट बंगाल के अंदर सिर्फ नीट होता तो भले चांस बन सकता था, लेकिन ये ऑल ओवर इंडिया का है, ठीक है, हर एक जगह पर सेम क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो यहाँ पर पोस्टपोन होने की चांसेस बहुत ही कम होता है नीट जैसे एग्जाम्स का, जो नेशनल लेवल का एग्जाम है, ठीक है। WBJEE हो गया जो कि स्टेट लेवल का एक एग्जाम है, ठीक है, नीट जो है वो नेशनल लेवल का एग्जाम है, ठीक है। तो अगर नीट का एग्जाम हो रहा है तो उस समय में WBJEE का एग्जाम तो होने से रहा, उस समय तो हो नहीं सकता, मतलब ये फाइव मई को तो हो नहीं सकता, ठीक है। उसके और आगे जाएँगे, ठीक है, तो वापस से एक और इलेक्शन का डेट है, ठीक है, तो इस कारण से और भी दिक्कत हो सकता है। मतलब पूरा मई जो है वो एग्जाम, अगर, मतलब एग्जाम अगर 28 अप्रैल को नहीं होता है तो पूरे मई के अंदर इलेक्शन जगह जगह पर है, ठीक है। तो इस कारण से आपका जो एग्जाम है वो मई के अंदर भी होने के चांसेस नहीं है। मतलब अगर या तो 28 अप्रैल को हो जाएगा एग्जाम, ठीक है, या तो 28 अप्रैल को एग्जाम हो जाएगा, या फिर एक ही बार कब होगा भाई, तो इन जून होगा। और जून में भी कब होगा, तो इलेक्शन के डेट के बाद आपका जो भी पहला संडे आ जाएगा ना, इलेक्शन डेट के बाद जो फर्स्ट संडे आएगा वहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है, ठीक है भाई। तो ये रहा आपका जो फुल्ली अपडेट था, अभी इस पे विचार विमर्श किया जा रहा है। अगर उन्हें फैसला लेना होता, ठीक है, तो वो अभी तक ले लिए होते, ठीक है। इसका मतलब अगर उन्होंने फैसला नहीं लिया है, मतलब आपका पकड़ लो कि 75% से भी प्लस चांसेस ये है कि आपका जो एग्जाम है वो हो ही जाएगा, ठीक है। कब, 28 अप्रैल को ही एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अब हमें ये नहीं वेट करना चाहिए कि भाई एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है। आप प्रिपरेशन करोगे 28 अप्रैल को टारगेट करते हुए, और अगर बाय the way अगर आपको आगे और टाइम मिल जाता है पोस्टपोन होने के कारण, तो 28 अप्रैल के बाद जो बच्चे हैं, देखो कोई भी बच्चा बैठने वाला नहीं है, लेकिन जैसे ही आपके पास न्यूज आ जाता है कि भाई पोस्टपोन होगा, ठीक है, तो बच्चा क्या होता है कि जो अभी अगर मान लो आप छह घंटा पर डे पढ़ रहे हो तो आप ऑटोमेटिक उसको चार घंटा, पांच घंटा, तीन घंटा इस टाइप से कर दोगे, मतलब कम कर दोगे, ठीक है, कुछ ना कुछ कम हो जाएगा, रिलैक्सेशन हो जाएगा, आपका टारगेट जो है वो टारगेट चेंज हो जाएगा। जैसे पर डे अगर एक चैप्टर कंप्लीट करना है तो आपका टारगेट हो जाएगा भाई और टाइम है तो आप आराम से दो दिन में एक चैप्टर को कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या करना है, 28 अप्रैल के हिसाब से ही आपको अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखनी है। और जैसे ही अगर मान लीजिए पोस्टपोन्ड हो जाता है तो आपका जो वन मंथ का डेट रहेगा ना, वन सेकेंड क्या हो रहा है, हाँ वन मंथ का जो डेट रहेगा, सॉरी वन मंथ का जो डेट रहेगा उसके अंदर आराम से क्या करो भाई, मॉक लगाओ, साथ में क्या करो, रिवीजन करो, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है, मतलब आपका जो जो आपका जो प्रिपरेशन है ना वो और ज्यादा बूस्ट हो सकता है, ठीक है। साथ ही साथ एक न्यूज और आप लोगों को दे देते हैं भाई इसी के साथ कि इस बार जो टोटल रजिस्ट्रेशन हुआ है ना भाई, टोटल जो एग्जाम फॉर्म फिल किया गया है वो लगभग लगभग 18,000 प्लस स्टूडेंट, मतलब जितना हर साल होता था उससे 18,000 ज्यादा, ज्यादा बच्चों ने इनरोल किया है। मतलब कि इस बार का कंपटीशन जो है वो और भी ज्यादा क्या होने वाला है, हाई होने वाला है, ठीक है। तो इस बार जो है वो 17,000 समथिंग, ठीक है, मतलब अप्रॉक्स 18,000 बच्चों ने, approx 18,000 more students appear in, appear in WBJEE। लेकिन जो सीट्स है वो सीट तो अभी भी क्या है भाई, फिक्स है। मतलब कि हमारा जो कंपटीशन है वो कंपटीशन और भी ज्यादा इंक्रीज करने वाला है, ठीक है। जहां पर आपको कोई एक मान लो पार्टिकुलर कॉलेज का सीएसई मिलने वाला था तो मैं भी आपको सीएसई में ना मिल पाए, उसके जगह पर आपको IT branch लेना पड़ जाए, ठीक है। मतलब कि यहां पर कंपटीशन थोड़ा इंक्रीज कर गया है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखते हुए आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिएगा, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं IIMJEE का जो अपडेट है, ठीक है। देखो IIMJEE जो है ये एग्जाम किस लिए कराया जाता है भाई, तो आईईएम के अंदर एडमिशन कराने के लिए, ठीक है। अब जो आईईएम का जो आईईएम जो ये, आ, एडमिशन जो कराना है, ठीक है, तो यहां पर भी इसके टोटल कितने कॉलेजेस हैं भाई, तीन कॉलेज हैं। पहला तो मेन साल्ट लेक वाला कॉलेज हो गया, ठीक है, मेन जिसको बोला जाता है ये साल्ट लेक वाला कॉलेज हो गया, ठीक है। एंड इसी के साथ आपका जो दूसरा कॉलेज है वो आपका कहाँ है भाई, न्यू टाउन में है, ठीक है, ये भी कोलकाता के अंदर ही है, न्यू टाउन, जिसको पहले यूईएम के नाम से जाना जाता था भाई, ठीक है। एंड अगला जो है वो एक आपका किसके अंदर है, जयपुर के अंदर है, ठीक है। अब ये जो तीनों में एडमिशन का पहले प्रोसेस था वो था आपका किसके through, WBJEE, JEE mains, JEE mains and management quota, ठीक है। WBJEE से जो इसके अंदर सीट्स मिलते थे आपको 80% सीट्स जो है वो WBJEE के थ्रू फिलअप किया जाता था, जेई मेंस के थ्रू आपको 10% सीट मिल जाता था एंड मैनेजमेंट कोटा के थ्रू आपको 10% सीट मिल जाता था, ठीक है। लेकिन लास्ट ईयर से क्या हो गया भाई, लास्ट ईयर से ये जो चीज है वो आपका सिर्फ दो तरीके से एडमिशन होता है, ठीक, दो तरीके से नहीं कर सकते हैं। इसमें एक नया चीज IMJEE को इंक्लूड कर दिया गया, जिसके अंदर 50% सीट हो गया एंड WBJEE जो है वो आपका इसके अंदर 50% सीट हो गया, ठीक है भाई। अब देखो IMJEE के द्वारा जो सीट है ना, इसी सीट के अंदर आपको मैनेजमेंट कोटा वाला भी सीट मिल जाएगा, ठीक है। WBJEE का ये फिक्स है 50% सीट। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि देखो, और पूरे वेस्ट बंगाल के अंदर जो गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज, उसके अंदर आउट ऑफ वेस्ट बंगाल बच्चों के लिए सिर्फ और सिर्फ 10% सीट है, ठीक है। और गवर्नमेंट के लिए रैंक भी अच्छी खासी लानी होती है, ठीक है। गव-, कुछ गवर्नमेंट जैसे जादवपुर छोड़ करके उसके बाद अगर टॉप की कॉलेज का हम बात कर लें तो उसके अंदर आता है आपका कौन सा, हेरिटेज हो गया, आईएम हो गया, हल्दिया हो गया, ठीक है, और भी कॉलेजेज आते हैं, ठीक है। तो ये सारे कॉलेज हो गए आपके टॉप के कॉलेज, ठीक है, आफ्टर गवर्नमेंट, ठीक है, जादवपुर के बाद, ठीक है। मतलब कि कोई भी बच्चा जब काउंसलिंग कराता है ना या फिर एग्जाम देता है तो उसका यही टारगेट होता है कि या तो जादवपुर में ले ले, नहीं तो कम से कम हेरिटेज या आईएम में तो ले ही ले, ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा खराब होगा तो हल्दिया के अंदर ले ले, ठीक है। अब देखो आ-, बाकी कॉलेजेस में तो एडमिशन अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है, वो स्टार्ट होना बाकी है, आगे के 10 दिन 15 दिन में स्टार्ट हो जाएगा, ठीक। लेकिन आईएम जो है वो 1 मार्च से ही एडमिशन जो है वो स्टार्ट कर दिया है, ठीक है, 1 मार्च से ही जो है इसका एडमिशन स्टार्ट हो गया है, अ, एडमिशन स्टार्ट हो गया है। लेकिन किसके थ्रू हुआ है, तो या तो आपको IMJEE के थ्रू मिल जाएगा भाई, IMJEE के थ्रू मिल जाएगा, या फिर आपको मैनेजमेंट कोटा के थ्रू मिल जाएगा, ठीक है। और दो फेज के अंदर IMJEE का एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा था, ठीक है, दो एग्जाम, अ, दो, एक सेकेंड, हाँ, यहां पर देखो दो फेज के अंदर एग्जाम हो रहा था, किसका, IMJEE का, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला जो फेज था वो आपका 17, अ, अ, से स्टार्ट था, ठीक है, 17 मार्च से स्टार्ट था, ठीक है। एंड अगला जो फेज है वो अभी स्टार्ट है, ठीक है। तो दो फेज था, फेज 1 और फेज 2, ठीक है। और इसमें फेज 1 के अंदर लगभग 7 से 8 दिन एग्जाम चला है आपका, एग्जाम कंडक्ट कराया गया, ठीक है। इसमें भी आपका 7 से 8 दिन एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है, ठीक है। और पर डे कम से कम लगभग 50 स्टूडेंट्स को सीट्स अलॉट हो रहा है, ठीक है, 15 स्टूडेंट को सीट अलॉट हो रहा है, ठीक है। तो बच्चे तो एडमिशन लेना स्टार्ट कर दिए हैं, तो मतलब यहां पर देखो कम से कम लगभग 300 से 400 बच्चे का ऑलरेडी सीट मिल चुका है, सिर्फ और सिर्फ किससे, IMJEE के थ्रू। और बाकी जो बच गया ना भाई, वो सीट्स आपका मैनेजमेंट कोटा के थ्रू भी लगभग कुछ मतलब बहुत जोर शोर से मैनेजमेंट कोटा का भी सीट फुल हो रहा है, ठीक है।
तो यहाँ पर समझो कि काफी सारा सीट तो आपका मान लीजिए फुल हो चुका है हाफ, ठीक है, और बचा हुआ आधा जो है वो फेज टू में कंप्लीट होने वाला है। मतलब पिछले साल तक बच्चे को प्रोसेस तो पता नहीं था, तो इस कारण से WBJEE के बाद भी आपका कुछ सीट जो है वो रिमेनिंग बच गया था, तो वो WBJEE के बाद बच्चे मै-, मैनेजमेंट कोटा के थ्रू जाकर के एडमिशन ले रहे थे, ठीक है, या फिर WBJEE के थ्रू जिस बच्चों को मिल रहा था वो ले रहे थे। लेकिन इस बार जो है वो सीट इतना रिमेनिंग नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो इस कारण से अगर आपको लगता है कि आप WBJEE के थ्रू ले सकते हो एडमिशन, तो जरूर से जरूर आप एग्जाम दो, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि भाई आप एग्जाम नहीं निकाल पाओगे, आपको आईएम नहीं मिल सकता है, ठीक है, कुछ कट ऑफ अगर क्लियर नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो आप कहीं ना कहीं एडमिशन प्रोसेस, प्रोसेस की ओर आप आगे बढ़ सकते हैं, वो चाहे आप IMJEE के थ्रू बढ़ो या फिर मैनेजमेंट कोटा के थ्रू बढ़ो, ठीक है। आपको नीचे, ठीक है, आपको एक नंबर दिख रहा होगा, जो बच्चे मैनेजमेंट कोटा के थ्रू जाना चाहते हो आप जाकर के फटाफट उस नंबर पे कॉल करो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां जाकर के google form को फिल करो। और बहुत सारा फ्रॉड चल रहा है ऑलरेडी सीट बुकिंग के नाम पर, ठीक है, तो इन सारी चीजों से बचो। मैं बहुत जल्द उस पर भी वीडियो विद प्रूफ लाने वाला हूं, जिसके ऊपर आ, मतलब कई सारे आ, जो यूट्यूबर्स हैं, ठीक है, जो कि पढ़ाते नहीं है, वो उनका सिर्फ यही धंधा होता है, हर एक साल एक नया नया यूट्यूब चैनल बनाना और बच्चों को इधर से उधर इधर से उधर करके, ठीक है, वो अपना दुकान चला रहे हैं, ठीक है। तो इन सारी चीजों से बचो, ठीक है। आप वैसे जगह से ही जाओ जो आपको अच्छे से प्रोसीजर के साथ लेकर के चले, ठीक है। हमारा जो एडमिशन प्रोसेस का जो भी टीम है उसको मैं खुद डायरेक्टली अप, आ, अपने आंख से पूरा अपडेट लेता हूं, मैं खुद बात करता हूं स्टूडेंट से, कॉलेज से, तो इस टाइप का आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला है, ठीक है। तो आप जरूर से जरूर कांटेक्ट करो, आपसे कोई ऐसा बात नहीं किया जाएगा कि आ, मतलब आ, आप इतना रुपया दे दो, उतना रुपया दे दो, लाख रुपया दे दो, पचास हजार रुपया दे दो, दो हजार रुपया दे दो, सीट बुकिंग हो जाएगा आपका, दो लाख दे दो, ठीक है। ऐसा कोई आपसे बात नहीं किया जाएगा। जो भी प्रोसीजर है प्रोसीजर के हिसाब से चलना होगा। अगर डीडी बना करके सबमिट करना है तो डीडी बना करके सबमिट होगा, तभी आपका एडमिशन होगा, अदरवाइज एडमिशन नहीं हो पाएगा। इन सारे चीजों को आप अपडेट मतलब पूरा अपडेटेड तरीके से आपको यहाँ पर एडमिशन कराया जाएगा। तो जरूर से जरूर जो भी बच्चे हो, ठीक है, थोड़ा सा ट्रस्ट रखना। अगर मैं आपको अपने सामने फेस दिखा करके बात कर रहा हूं, मतलब कहीं ना कहीं ट्रस्टेड इंसान हूं, ठीक है, तो थोड़ा सा बिलीव रखना और आप जो बच्चे उसके थ्रू जाना चाहते हो वो आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है भाई। मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जो बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दो, आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत ही हेल्प करने वाला है जब तक कि आप कॉलेज ना पहुंच जाओ, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो एंड मचाते रहो। Bye everyone.